आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू कीमा बनाने के लिए हमें क्या क्या चीजों की जरूरत है सबसे पहले हमें कीमा ले ले लेना है लसन अद्रक का पेस नमग पिस हुई मिर्चे हल्दी साबुत गरा मसाला जीरा पिसा हुआ धनिया और कुटी हुई मिर्चे आलू ले लूँगी मैं और प्यास ले लूँगी टिमाटर जो आप अपने हजबे जरूरत चीज़ें कीजिए का मैं एक पाव का कीमा बना रही हूँ सबसे पहले मैंने पैन में ऑईल ले लिया है ऑईल को गरम होने देंगे अच्छी तरीके से उसमें एड़ करेंगे हम साबुत गरा मसाला उसके बाद मैंने इसमें प्यास एड़ कर दी है दो अदद प्यास मैंने लिए प्यास को अच्छी तरीके से हम फ्राइ करेंगे यहा तक कि इसकी स्मेल चली जाए अब मैंने इसके अंदर टेमाटर एट किये हैं दो टेमाटर मैंने इसमें एट किये हैं इसको भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे टेमाटर भून लेने के बाद हम इसमें कीमा एट करेंगे कीमे को अच्छी तरीके से भूनेंगे यहां तक क जितना भी आप कीमा ले रहे हैं जितना भी आप भी आ अपना बनाना चाह रहे हैं खाना उस हिसाब से आप इसमें एडिदे गाएगा अब किमे और आलु के साथ हरी मिर्चियों का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है अब हमें इस वक्त तक भूनना है जब तक यह अपना अलग छोड़ दे यह देख से आप लोग कि इसमें इस अलग हो चुका है यानि यह भून गया है अब हम इसमें पानी एट करेंगे और पानी एट करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे आखिर में आप लोग इसमें गरम मसाला एट कीजिएगा पिसा हुआ गरम मसाला एट करने के बाद आपका कीमा अलो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है आपके सामने है आई हो कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आगे शेयर कीज थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं चैनल कमें बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लेगी बहुत ही एजी है थैंक यू सो मच अलाहाफिज